अस्लाम लेकुम हसना वेलफेर एंड जवलप्निट और्गनाइजेशन एक नॉन गवर्मेंटल और्गनाइजेशन है जहां स्पेशल पर्सन्स को डिफरेंट शॉर्ट कोर्सिस करवाए जाते हैं हसना वेलफेर एंड जवलफेर से आपको कंप्योटर एप्लिकेशन रिचार्स इन वेडियो के लेक्चर्स पर हम किये जा रहे हैं लेक्चर्स से मतलिक इसी भी किसम की मलूमात लेने के लिए हमसे राप्ता करें 1 नमबर 051-5780562 मुबाइल नमबर 03-1251-22001 बिसमिल्ला रह्मान उर्रहीम असलाम लेकुम मैं हूँ अब्ला खालिद और आज हम कंप्रेटर कोस के सिल्सले की क्लास में मौजूद हैं आज हम माइक्रो सॉफ्ट वर्ड में सीखेंगे के हम लाइन स्पेसिंग या अपने टेक्स्ट के अंदर लिखे हुए टेक्स्ट के द की ओपर लाइन स्पेसिंग करते हैं सबसे पहले हम इस टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे कंट्रूल प्लस ए से यह एक जितना भी टेक्स था उसारा सेलेक्ट हो चुका है सिंगल लाइन स्पेसिंग अगर हमने करनी हो यानि एक एक लाइन के दरमयान एक एक लाइन स्पेस हो तो उसके लिए हमें कंट्रोल प्लस वन का इस्तमाल करना है करते हैं इसने इसका फंक्शन अनॉंस नहीं किया अब हम इसको चेक करेंगे जॉज प्लस एफ से या इंसर्ट प्लस एफ से इसने लाइन स्पेसिंग सिंगल हमें बता दी सिंगल लाइन स्पेसिंग के लिए कंट्रोल प्लस वन अगर हम डबल लाइन स्पेसिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए कंट्रोल प्लस टू प्रेस करते हैं इसको भी अब हम फिर जॉज प्लस एफ से इसको चेक करेंगे 11. black on white कलिबरी हाइलाइट नॉर्मल स्टाइल लाइन स्पेसिंग डबल पैर लाइन स्पेसिंग डबल अब यानि डबल लाइन स्पेसिंग हो गई टेक्स के दरमें दो दो लाइनों का फासला जो है वो इस वकत आ चुका है अब अगर हम 1.5 यानि डेर्ड लाइन का फासला 1.5 लाइन स्पेसिंग हम करना चाहते हैं उसके लिए हमें कंट्रोल प्लस 5 का इस्तमाल करना है करते हैं इसको भी अब हम फिर जोज प्लस F की मदद से इसको चेक करेंगे 11. बाइन प्लाइन 1.5 परसंट 1 लाइन यानि ये तकरीबन एक लाइन से कुछ ज्यादा फासला रहता है और 1.5 ये कहलता है ये थी लाइन स्पेसिंग इन्शाला आप से नेक्स क्लास में मुलाकात होगी तब तक के लिए अब्दला खालिद को इजाज़त दीजे आला आपिस